नमस्कार दोस्तों, सामान्य ज्ञान की सीरीज का ये हमारा ग्यारहवां लेक्चर है और हम पढ़ रहे हैं प्राचीन भारत के इतिहास में chalukya vansh के बारे में। इससे पहले जो है हमने राष्ट्रकूट वंश के बारे में पढ़ा था। तो राष्ट्रकूट वंश का जो संस्थापक दंती दुर्ग था, उनकी राजधानी मान्यखेत थी और उसमें जो प्रसिद्ध शासक थे कृष्ण प्रथम, उनके द्वारा एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया गया था और राष्ट्रकूटों ने जो है त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था। आज हम पढ़ेंगे chalukya vansh के बारे में। तो chalukya vansh की जो स्थापना जो की गई थी वो किसके द्वारा की गई थी? तैलप द्वितीय के द्वारा। उनकी राजधानी कौन सी थी? मान्यखेट। अच्छा, यहाँ पर chalukya vansh के सामने कल्याणी लिखा हुआ है क्योंकि जो chalukya vansh के शासक सोमेश्वर थे उनके द्वारा राजधानी मान्यखेट से हटाकर बाद में कल्याणी कर दी गई थी। और कल्याणी कहाँ है? कर्नाटक में। अच्छा, chalukya vansh जो कल्याणी है उसका जो प्रतापी शासक था वो कौन था? वो था विक्रमादित्य फोर्थ। विक्रमादित्य के फोर्थ के दरबार में जो है दो साहित्यकार रहते थे, विल्हन और विज्ञानेश्वर। विल्हन के द्वारा जो है विक्रमांक देव चरित की रचना की गई थी जो कि विक्रमादित्य फोर्थ के जीवनी पर थी। और विज्ञानेश्वर इनके द्वारा जो है मिताक्षरा एक हिंदू विधि ग्रंथ था वो लिखा गया था जो कि याज्ञवल्क्य की स्मृति पर आधारित था। अच्छा, ये प्रश्न जो है दोनों प्रश्न बहुत बार आ चुके हैं कि मिताक्षरा दो है किसकी रचना है, तो वो है विज्ञानेश्वर की रचना। और विक्रमांक देवचरित किस शासक से संबंधित है, तो वो है chalukya vansh के शासक विक्रमादित्य फोर्थ से और विल्हन के द्वारा जो है वो लिखी गई थी। अच्छा, इसके बाद में हम पढ़ते हैं चालुक्य जो वंश था वो कौन सा? वातापी का। यानी वातापी कहाँ है? बीजापुर के निकट है कर्नाटक में। और यहाँ पे इस वंश की स्थापना जो है वो किसने की थी? जयसिंह के द्वारा। यानी वातापी में जो chalukya vansh की स्थापना जयसिंह के द्वारा की गई थी। और इसका प्रतापी शासक कौन था? पुलकेशिन द्वितीय। अच्छा, पुलकेशिन द्वितीय के बारे में जो है हम पहले भी पढ़ चुके हैं। कैसे? क्योंकि हमने शायद शायद नहीं, हमने जो है पुष्यभूति वंश पहले पढ़ चुके हैं, उसके शासक थे हर्षवर्धन। तो पुलकेशिन द्वितीय ने जो है हर्षवर्धन को हराया था। हराकर जो है इसने परमेश्वर और दक्षिणापथेश्वर की उपाधि धारण की थी। तो ये हमने पहले पुष्यभूति वंश में जो है पुलकेशिन द्वितीय के बारे में हम पढ़ चुके हैं। और पल्लव शासक कौन थे? नरसिंह वर्मन प्रथम। उनके द्वारा पुलकेशिन द्वितीय को पराजित किया गया और वातापी कोंड की उपाधि धारण की गई। ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं कि वातापी कोंड की उपाधि जो है पल्लव वंश के बारे में हम हमारे पहले लेक्चर्स में हम जो है पढ़ चुके हैं। तो पल्लव शासक कौन था वो? नरसिंह वर्मन प्रथम। इसने किसको हराया? पुलकेशिन द्वितीय को, जो कि वातापी के chalukya vansh के शासक थे। और इनको हराने के बाद जो है वातापी कोंड की उपाधि धारण की, क्योंकि इनकी राजधानी कौन सी थी? वातापी, इसलिए वातापी कोंड की उपाधि धारण की, वातापी को पराजित कर दिए तो। अच्छा, ऐहोल अभिलेख का संबंध किससे है? ये प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है कि ऐहोल अभिलेख का संबंध किससे है। तो ऐहोल अभिलेख का संबंध जो है वो पुलकेशिन द्वितीय से है। उसके लेखक कौन है? रवि कीर्ति हैं।
वातापी का जो निर्माण करता है वो कौन है? वो है कीर्ति वर्मन है। और सकत सकलोत्तर पतनाथ की उपाधि किस चालुक्य वंश वातापी के जो है उनके द्वारा धारण की गई? तो वो है विनयादित्य, क्योंकि इनके द्वारा जो है मालवा को जो है पराजित कर दिया गया था। मंदिरों का शहर किसे कहते हैं? मंदिरों का शहर जो है एहोल को कहा जाता है, एहोल। अच्छा, जो विक्रमादित्य जो थे द्वितीय, उनकी प्रथम पत्नी थी कौन? वो थी लोक महादेवी। लोक महादेवी के द्वारा जो है पदक्कल में विरूपाक्ष महादेव मंदिर, विरूपाक्ष महादेव मंदिर का निर्माण करवाया गया। इनकी दूसरी पत्नी जो थी वो थी त्रिलोक्य देवी। त्रिलोक्य देवी, इसके द्वारा जो है त्रिलोकेश्वर मंदिर का निर्माण जो है करवाया गया। अच्छा, इस वंश का जो अंतिम राजा था वो कौन था? वो था कीर्तिवर्मन द्वितीय। कीर्तिवर्मन द्वितीय इस वंश का जो है अंतिम शासक था। तो आपको जो है जो वातापी के चालुक्य वंश था उसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है पुलकेशन द्वितीय की वातापी कोण की उपाधि जो है नरसिंहवर्मन प्रथम के द्वारा धारण की गई। एहोल अभिलेख का संबंध किससे है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। और एहोल अभिलेख के जो लेखक हैं वो कौन है? वो रवि कीर्ति हैं। ये सब यहाँ से इम्पोर्टेंट है। और इसके बाद में पढ़ते हैं हम चालुक्य जो वंश है वेंगी के, वेंगी के चालुक्य वंश के बारे में। वेंगी कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। यहाँ ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स नहीं है, बस इसके संस्थापक जो है विष्णुवर्धन थे, इतना याद रखना है। और जो इसका शासक था प्रतापी शासक वो विजयादित्य तृतीय था। और यहाँ सेनापति थे वो थे पंडरंग। इसके बाद में कुछ छोटे राजवंश है दक्षिण भारत के, उनके बारे में आपको उनके संस्थापक और राजधानियों के बारे में जो है पता होना चाहिए। तो यादव वंश का जो संस्थापक था वो था बिल्लम पंचम, राजधानी थी देवगिरी। इसके बाद में hoysal vansh, ये भी यादव वंश की एक शाखा थी। कौन? होयसल जो वंश है वो यादव वंश की एक शाखा थी। इसके संस्थापक की जो है विष्णुवर्धन है। और hoysal vansh की जो जो राजधानी है वो है द्वार समुंदर, आधुनिक हलेबिड। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। यहाँ से तो ये पूछा गया यादव वंश का संस्थापक कौन था, बिल्लम पंचम। और hoysal vansh से पूछा गया है कि इनकी राजधानी कौन सी थी, तो वो थी द्वार समुद्र या आधुनिक हलेबिड। अच्छा, kadamb vansh जो है उसका संस्थापक कौन है? kadamb vansh का संस्थापक था मयूर शर्मन, राजधानी वनवासी। गंग वंश के संस्थापक जो थे वो थे ब्रजहस्त पंचम, राजधानी कुवलाल या तलकाड। दत्तक सूत्र पर टीका लिखने वाला गंग शासक कौन था? वो था माधव प्रथम।
इसके बाद में काकतीय वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? काकतीय वंश का जो संस्थापक था वो था बीटा प्रथम। राजधानी इसकी जो थी वो कौन सी थी? अमकोन थी। अच्छा दोस्तों, आज ही हमारा लेक्चर खत्म हो चुका है। अगला लेक्चर जो हमारा होगा वो ल्यूसेंट से है, वो होगा सीमावर्ती राजवंशों का उदय। उस, उसमें हम पढ़ेंगे पाल वंश हो गए, सेन वंश हो गए, कश्मीर के राजवंश के बारे में, इनके बारे में पढ़ेंगे। फिर कुछ राजपूत राजवंशों के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद जो हमारा प्राचीन इतिहास का जो लेक्चर है वो खत्म हो जाएगा। अच्छा, ल्यूसेंट को याद करने की सबसे बेस्ट ट्रिक यही है कि आप इसका जितनी बार रिवीजन कर सकें उतनी बार कीजिए और जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको जो है आप अपने नोट्स बनाइए और ये लेक्चर एक बार देख के उसके बाद आप पढ़िए, आपको बहुत ईजी लगेगा याद करने में। और नोट्स बनाते रहिए, जितनी बार रिवीजन करोगे अच्छे से याद हो जाएगी। इसके साथ currentaffairs अपने करते रहिए। जय हिंद दोस्तों।